हर्याडा विधान सभा के तीन देवसिय शीद कालें सत्र के बाद मुखिवंतरी मनोहर लाल प्रेस कॉन्फरेंस करे इस बीच मुखिवंतरी मनोहर लाल ने कहा कि आज तीन दिन के सत्र के समापती हुई है सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच अच्छे से सववाद हुआ ध्याना कर्शर प्रस्ताफ पर चर्चा हुई साती सियम में ये भी कहा कि आगरा नहर जो दिल्ली से निकलती है उसमें बहुत प्रदूशर होता है दिल्ली सरकार से अगरह किया है कि पाली को साफ करके भीचे अभी चीत कालेन जो हुआरा सत्र है तीन निका आज जो स्वापत हुआ है और बहुत एक अच्छे प्रकार से सब डिस्कुशन्स हुए सतापक्ष विपक्ष यह ठीक है कि लोग तंतर में छोटी बोटी नोग जोग भी होनी चाहिए लेकिन इस बार प्रशनोत्तर और साथ में जिस प्रकार का एक समवाद कभीताओं का चला वो भी विशेश एक अवसर था उसमें एक अनंद सरे सत्र में सदस्चों ने भी उसका लिया और आज तुल मिलाकर के प्रशनोत्तर के बाद जिरो और जिसको कहते है और जिरो और के बाद जाना करशन प्रस्ताव वो चर्चा उसके उपर हुई आज आगरा नहर जो दिल्ली से निकलती है उसमें प्रदुशन बहुत मात्रा में है उसके पानी का उप्योग हमारा प्रिदावाद जिला, पलवल जिला, नू जिला, ये तीनों जिलों में पानी का उप्योग लोग करते हैं लेकिन जिस प्रकार का प्रदूशन होता है बहुत ही एक कठाई भरा एक जीवन वेथित करना पड़ता है वही गुरुग्राम में खुले में नमास पढ़ने को लेकर एक बार फिर विरोध शुरू हो गया है बजरंग दल और हिंदू संगथन ने अतराज जताते हुए गुरुग्राम की डीसी को मुख्य वंतरी के नाम ग्यापन स्वापा और मांग की है कि खुले में नमास पढ़ने की अनुमती को रद किया जाए अगर ऐसा नहीं हुआ तो बजरंग दल और हिंदू संगथन भारी विरोध करेगा इस दूरान अगर शहर की शांती विवस्ता भंग होती है तो उसकी जिम्मेदारी प्रदेश सरकार की होगी विशुन दू परिशाद बजरंग दलने आज ग्यापन सोपा है कि खुले में नमास अदा की जा रही है उच्विशे में कि इस खुले में नमास अदा करने का परकण जो पुराना चला आ रहा है पहले 57 जिगह होता था उसके पास 36 जिगह हुआ अब 6-7 जिगह अब भी चल रहा है तो विशुन दू परिशे बजरंग लिए बांग करता है खुले में नमास टोटली बंद की जाए जो माननी मुख वही बुदवार को भारती रास्ट्री कॉंग्रेस का 138 इस्थापना दिवस मनाया गया कॉंग्रेस इस्थापना को लेकर नेता प्रतिपाक्षी भुपेंद्र सिंग हुड़ा का बयान सामने आया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस का 138 इस्थापना दिवस मनाया जा रहा है भ कॉंगर्स का से 177 साल पहले इस्ताफित हुई थी और जो लक्षे लेखे हुई थी कि हिंदुस्तान को अजात कराना है थोड़े से आदमी थी और बढ़ते बढ़ते कॉंगर्स के नेतर्तव में गांदी जी आए तो देश अजाद हुआ और इसके दोरान बहुत सारे लोगों ने कुर्बानियां दी और हर धरम के आदमी ने 177 संग्राम में हिसा लिया चैए वो हिंदू था चैए मुसल्मान था चैए सिक्थ था चैए हिसाही था सबने सारे जातियों ने लिया बहुत सारे जैसे दलित भाई हैं वो भी जेल में ग जिनके गाउं और नाम का भी नहीं पता जिनों ने अपने देश के लिए जान कुर्बान की और अपनी जवानी खुई तो आज वही मुद्दा लेके आंगरस जो है जन्चेतना जगा रही है राहूल गांदी फजियात्रा कर रहे हैं फिबे देश एक है सब एक है सब मिद्ज चाहिए ये उदेशे लेके चलें और जो महगाई और जवाब की बेरोजारी है उससे छुटकारा पाने के लिए यह आत्रा है